Hello all, welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे अभी रिसेंटली एक PUNJAB NATIONAL BANK की post निकली है, कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली के द्वारका एरिया में। ठीक है, इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट है 8/9 से शुरू हो चुकी है। जो इसकी Last Date थी सबमिशन की 29/9 थी, जो कि अब एक्सटेंड होके हो गई 6 October. ठीक है, तो आप अभी ये फॉर्म भर सकते हैं। जो इन्होंने टेंटेटिव डेट बताई है इस एग्जामिनेशन की, October नवंबर बताई है। ठीक है, तो आगे आज हम डिटेल में देखते हैं कौन-कौन सी post हैं। सबसे पहले है हमारी मैनेजर इसकी, जिसकी 160 post निकली है। मैनेजर क्रेडिट की 200, ट्रेजरी की 30, लॉ की निकली है 25, जो हमारे आर्किटेक्चर की निकली हैं दो पोस्टें हैं, सिविल की 8, इकोनॉमिक की 10 एंड एचआर की 10। एंड आगे आते हैं सीनियर मैनेजर जो रिस्क की है वो 40 पोस्टें हैं, सीनियर मैनेजर क्रेडिट की 50 post. साथ में इनका जो हमारा स्केल पे है वो गिवन है। ठीक है, आप चेक कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ठीक है, उस पे, उस साइट पे जाके आप प्रॉपर चेक कर सकते हैं। अब बात आती है डिटेल पे। जो रिस्क की है, जो 160 पोस्टें हैं उनमें से एससी की है 25, एसटी की 12, ओबीसी की 43, ईडब्ल्यूएस की 16 एंड जनरल कैटेगरी की है 64। जो हमारे मैनेजर क्रेडिट की है 200 पोस्टें में से एससी की है 31, एसटी की है 15, ओबीसी की है 54, ईडब्ल्यूएस की है 20 एंड जनरल की है 80। अब आते हैं हम ट्रेजरी में। मैनेजर ट्रेजरी की 30 post में से 4 निकली है एससी की, 3 निकली है एससी एसटी की, 8 है ओबीसी, 3 ईडब्ल्यूएस एंड 12 जनरल की। ठीक है, फिर अब आते हैं लॉ पे। लॉ में से 25 पोस्टें में से 3 एससी की, 1 एसटी की, 8 ओबीसी की, 2 ईडब्ल्यूएस की एंड 11 जनरल की। आगे इनकी सब कैटेगरीज है, इनको जरूर चेक कर लेना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप डिटेल में चेक करोगे। आर्किटेक्ट में 2 में से एक post है ओबीसी की एंड दूसरी post है जनरल की। ठीक है, एससी, एसटी एंड ईडब्ल्यूएस की इसमें से कोई post नहीं है। जो हमारा सिविल है, सिविल में से 8 post है, 8 post में से एक है एससी की, एक एसटी की, 2 ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की, 3 जनरल की। ठीक है, हमारी जो मैनेजर इकोनॉमिक्स में है 10 पोस्टों में से 2 एससी की, एक एसटी, 2 ओबीसी, एक ईडब्ल्यूएस, 4 जनरल की। एचआर में से 10 पोस्टों में से एक एससी एसटी की, 3 ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की एंड 4 जनरल की।
फिर आते हैं सीनियर मैनेजर रिस्क पे। चालीस पोस्टों में से सात एससी की हैं, तीन एसटी की हैं, दस ओबीसी की हैं, चार ईडब्ल्यूएस की हैं, सोलह जनरल की है। फिर सीनियर मैनेजर क्रेडिट में से पचास में से सात एसटी की, चार एसटी की, सॉरी चार एसटी की, सात एससी की, चौदह ओबीसी की, पाँच ईडब्ल्यूएस की एंड बीस जनरल कैटेगरी की। जितनी जल्दी हो सके आप ये वैकेंसी फिल कर सकते हैं। अब आते हैं इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो इनका मैनेजर रिस्क है उसमें इन्होंने मिनिमम एज मांगी है पच्चीस, मैक्सिमम मांगी है पैंतीस। अब इनको क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए? बैचलर एंड मास्टर्स हो किसमें? मैथ्स, स्टैटिस्टिक्स, इकोनॉमिक्स में, और C A, C W A, C F A complete की हो विद सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट, ठीक है। एंड किन को प्रेफरेंस ज़्यादा देंगे? जिनकी सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट होगा examination in risk in financial services, certification course होगा रिस्क मैनेजमेंट में, ठीक है। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस में क्या मांगा है इन्होंने? एक साल का एक्सपीरियंस मांगा है, बैंक में हो या पब्लिक सेक्टर में हो या कॉर्पोरेट हाई लेवल क्रेडिट या कॉर्पोरेट हाई लेवल क्रेडिट या एनबीएफसी, ठीक है। इनमें से कुछ भी हो तो आप फिल कर सकते हैं। आज की हमारी सेकंड post है जो वो है मैनेजर क्रेडिट की। इसमें भी इन्होंने सेम उम्र मांगी है। इसमें C A, C W A, M B A, ठीक है, या फिर किसी पर्सन ने इसके इक्विवेलेंट कोई ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया हो साठ परसेंट से, ठीक है। डिजायरेबल क्या मांगा है? Certificate in commercial credit and Moody analytics, ठीक है। इसमें अगर आपके पास में कोई भी सर्टिफिकेट है वो चल जाएगा। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा है, एक साल का post qualification experience banking, PSU, corporate या high level high value credit का। थर्ड post क्या कहती है? मैनेजर ट्रेजरी। इन्होंने इन्होंने भी मिनिमम पच्चीस मैक्सिमम पैंतीस मांगी है। जो इनकी क्वालिफिकेशन है, इन्होंने एमबीए फाइनेंस या इसके इक्विवेलेंट कोई भी C A, C W A, C F A कोई भी या फिर डिप्लोमा हो सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट का, ठीक है। डिजायरेबल किनको प्रेफरेंस देंगे? Certificate treasury dealer course, I I B F का को, इन्होंने कोर्स किया हो या सर्टिफिकेट कोर्स किया हो ट्रेजरी मैनेजमेंट का, ठीक है। पोस्ट क्वालिफिकेशन उन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है, मिनिमम एक साल का experience as an officer in banking in treasury of a bank या फिर मिनिमम एक साल का experience as an working with the primary dealer. इसमें बहुत सारी post निकली हैं PUNJAB NATIONAL BANK में, आप भर सकते हैं, that's a golden opportunity. Fourth post है मैनेजर लॉ की। लॉ में भी इन्होंने सेम एज क्वालिफि एज ले रखी है। जो इन्होंने सिंपल क्वालिफिकेशन मांगी है वो है Graduate with the degree in law और लॉ ग्रेजुएट हो, ठीक है, सिक्सटी परसेंट के साथ, और पाँच साल का किसी ने या इंटीग्रेटेड कोर्स किया हो, मतलब L L M and L L B, ठीक है, इंटीग्रेटेड कोर्स होता है या वो किया हो। अब प्रेफरेंस किन की मांगी है पोस्ट क्वालिफिकेशन में? मिनिमम दो साल का लॉ ऑफिसर का, ठीक है, एक्सपीरियंस हो उनके पास, बैंकिंग में, स्टेट में या पीएसयू या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में। क्लियर। फिर आते हैं फिफ्थ post पे, जो है मैनेजर आर्किटेक्ट भी सेम एज है। इन्होंने मांगा है ग्रेजुएशन में बैचलर डिग्री इन आर्किटेक्चर किसी भी यूनिवर्सिटी या रेगुलेटरी बॉडी से। मस्ट वैलिड इनके पास आर्किटेक्चर का जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, ठीक है, और उनको ऑटोकैड की नॉलेज होनी ज़रूरी है विद द गाइडलाइंस, जो इनकी प्रॉपर गाइडलाइंस है सरकार की उनके द्वारा। पोस्ट क्वालिफिकेशन उन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है एक साल का planning and designing, supervising execution for multi storey commercial, industrial या रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। इंटीरियर का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में या पीयूसीयू में, ठीक है। Our sixth post manager civil की post है, मिनिमम पाँच मैक्सिमम पच्चीस एज है, बीई बी टेक डिग्री हो सिविल की, ठीक है, किसी भी गवर्नमेंट या गवर्नमेंट रेगुलेटरी बॉडी से, जिसमें बच्चे के सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट होने ज़रूरी हैं। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस कितना मांगा है? एक साल का maintenance of multi storey commercial residential, ठीक है, इनका एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे वो गवर्नमेंट है, चाहे सेमी गवर्नमेंट है, चाहे पीएसयू है। सेवन्थ क्या कहती है post? एचआर की post है, मिनिमम पच्चीस मैक्सिमम पैंतीस, दो साल का full time distance mode of education से या complete regular post graduate degree या डिप्लोमा होना चाहिए पर्सन के पास। इंडस्ट्रियल रिलेशन का हो, चाहे मैनेजमेंट का हो, चाहे H R, H R D, H R M and labour law, इनमें से किस कोई भी ऐसा बच्चे के पास डिप्लोमा या डिग्री हो जिसमें उसके सिक्सटी परसेंट होने ज़रूरी है, ठीक है। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस में इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है, किसमें? एचआर की फील्ड में, चाहे वो कमर्शियल बैंक का हो, पीएसयू का हो, गवर्नमेंट का हो, सेमी गवर्नमेंट को, वो चल जाएगा, ठीक है। एट्थ post क्या कहती है? मैनेजर इकोनॉमिक, इसमें भी सेम उम्र मांगी है, मिनिमम पच्चीस मैक्सिमम पैंतीस। जो इनका ग्रेजुएशन का मांगा है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हो इकोनॉमिक्स में सिक्सटी परसेंट के साथ, या सीजीपीए है तो सिक्सटी परसेंट के इक्विवेलेंट आप देख लेना कितना बनता है सीजीपीए। जो पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा है इन्होंने मांगा है दो साल का एक्सपीरियंस हो as an officer in schedule commercial bank या पीएसयू या गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट, ठीक है, या फिर कोई कॉर्पोरेट एंटिटी भी चल सकती है। जो नाइन्थ है इनकी post वो है सीनियर मैनेजर इसकी, उन उसमें मांगी है, इसमें आप ध्यान रखना मैक्सिमम इन्होंने एज मांगी है सैंतीस, इसमें पैंतीस नहीं है। ऊपर जो हमने सारी post देखी है उनमें पैंतीस मांगी है, इसमें इन्होंने मांगी है मैक्सिमम सैंतीस हो सकती है, ठीक है।
तो इन्होंने ग्रेजुएशन में एसेंशियल का मांगा है, बैचलर मास्टर्स में मैथ हो चाहे स्टैटिस्टिक्स हो चाहे इकोनॉमिक्स हो, C A, C W A, C F A, कोई भी हो, सिक्सटी परसेंट के साथ पास होना ज़रूरी है। डिजायरेबल प्रेफरेंस किनको मिलेगी, certificate examination risk in financial services और certification course in risk and management, ठीक है, इसमें कोर्स होना ज़रूरी है। पोस्ट क्वालिफिकेशन इन्होंने तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा है किस सेक्टर में, banking, P S U, corporate high level value credit में, ठीक है। और आज की हमारी टेंथ लास्ट पोस्ट कौन सी है, सीनियर मैनेजर क्रेडिट। इसमें भी इन्होंने सैंतीस मैक्सिमम मांगी है एज। जो इनकी ग्रेजुएशन लेवल तक की वैल्यू है वो है C A, C W A, M B A, ठीक है, ये इनकी क्वालिफिकेशन है। सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट होना ज़रूरी है। डिजायरेबल इन्होंने मांगा है सर्टिफिकेट क्रेडिट कोर्स और मूडीज एनालिटिक्स, ठीक है। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा है तीन साल का post qualification experience same in banking, P S U और कॉर्पोरेट हाई लेवल क्रेडिट में, ठीक है, इसमें से किसी में भी हो सकता है आपका। अब देखते हैं इन्होंने रिलैक्सेशन किसमें दी है। एस सी एस टी वालों को दी है पाँच साल की, बैकवर्ड को दी है तीन साल की, जो इनके कोई भी डिसेबिलिटी है किसी पर्सन की उनको दस साल की, ठीक है। ये है एक्स सर्विसमैन का। एंड इसके बाद है इनका चिल्ड्रन एंड फैमिली मेम्बर्स के लिए, जो 1984 में जो राइट्स हुए थे उनको है तीन साल की रिलैक्सेशन। अब बात करते हैं इनके सिलेक्शन प्रोसीजर की। एक होगा इनका ऑनलाइन टेस्ट, एक होगा इंटरव्यू। ऑनलाइन टेस्ट में आपके आएंगे तीन पेपर होंगे, ठीक है, तीन सब्जेक्ट्स के। एक रीजनिंग का होगा पहला, उसमें से आपको दिए जाएंगे पचास क्वेश्चन, पचास में से आपको सारे अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। एंड ये पेपर इंग्लिश में भी हो सकता है, हिंदी में भी, जो आपको ठीक लगता है उस लैंग्वेज में आप दे सकते हैं। इंग्लिश में फिफ्टी क्वेश्चन है, मैक्सिमम मार्क्स इनके हैं ट्वेंटी फाइव। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में पचास क्वेश्चन है, मैक्सिमम मार्क्स पचास है। पर्सनल नॉलेज जो भी आप पोस्ट फिल करेंगे उसके रिगार्डिंग जो भी इनका प्रॉपर नॉलेज का एक एग्ज़ाम होता है उसमें आपको पूछे जाएंगे fifty according to the field and maximum marks उन्होंने मांगे हैं सेवेंटी फाइव। वन ट्वेंटी मिनट्स का आपका पेपर होगा। टोटल क्वेश्चंस कितने होंगे आपके, टू हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे। इंटरव्यू में आपके होंगे थर्टी फाइव मार्क्स का इंटरव्यू होगा, ठीक है। Minimum qualifying marks in interview will not be less than forty percent, चालीस परसेंट से कम नहीं होने चाहिए आपके इंटरव्यू के मार्क्स, इसको आप ध्यान में रखना, ठीक है। And the most important thing जो बच्चे ध्यान नहीं रखते, आपकी point two five percent wrong answer की पेनल्टी है। प्लीज़ नोट दिस। हम ये नहीं ध्यान रखते, हम कई बार सोचते हैं नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जो आता है मन में मार्क कर दो, बट इस बात का आपने ध्यान रखने चल-, ध्यान रख के चलना है। पॉइंट टू फाइव आपकी नेगेटिव मार्किंग है।
अब देखते हैं इनकी फ़ीस कितनी है। इन्होंने S C S T P W category के लिए फ़ीस रखी है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ एंड जो बाकी अदर कैंडिडेट्स हैं उनकी फ़ीस है एट फिफ्टी। तो please fill your form before six of October.